Oh hello everyone, hello ladies and gentleman, boys and girls. बच्चों यार देखिए मैंने लिंक जस्ट शेयर किया अभी, तो एक दो मिनट बस रुक जाते हैं और बच्चे आ जाएंगे। और भाई सबसे पहले तो भाई आप सभी को हार्टिस्ट कंग्रेचुलेशंस डियर स्टूडेंट्स, भाई पास हो गए आप लोग, राइट। चलिए थोड़ा सा रुक जाते हैं, एक बार अपने थोड़े फ्रेंड्स आने दीजिए, एक बार अपने सारे फ्रेंड्स आ गए इमीडिएटली अपन स्टार्ट कर लेंगे। हेलो एवरीवन, बच्चों कैसे आप सब? भाई मुझे आप लोगों के चैट्स दिख नहीं रहे यार। सर चैट क्यों नहीं दिख रहे आपको? अब बड़ा मुझे पता नहीं, आप लोगों ने देखो लिखा है क्या चैट बॉक्स में थोड़ा सा। Ma'am dongle dongle quick please. Hello everyone, hello hello, good evening good evening good evening ladies and gentlemen, boys and girls, बच्चों देवी सज्जनों, हेलो एवरीवन। भाई बहुत देर हो चुकी है और शाम हो चुकी है, रात हो गई है, लेकिन यार अपने में ना एक थोड़ी सी कहावत है, राइट। मतलब शाम को है ना बड़ा लक्ष्मी कैसी आती है बस ये देखना चाहिए। शाम को लक्ष्मी कभी देनी नहीं चाहिए किसी को, है ना। मतलब कोई पैसे मांगना है तो हम बोलते भाई शाम रात का टाइम हो गया, भाई अभी लक्ष्मी देंगे नहीं। लक्ष्मी कैसे आ सकती है जीवन में? लक्ष्मी बेटा कहाँ से आएगी, कैसे आएगी, आज उस पर भाई एकदम जोरदार चर्चा होगी। भाई सारी की सारी बातें यहाँ पे आज डिस्कस होने वाली है। सर हमने सीसेट में economics पढ़ा था, वैसा ही कुछ है क्या फाइनेंशियल मैनेजमेंट? बड़ा मतलब समझ लेना, तुमने क्या तो economics पढ़ा था, क्या था सीसेट में, मतलब क्या तो था economics के नाम पे? दो चैप्टर थे बेसिक, वो भी थोड़े बहुत, पांच चैप्टर्स बोलने के लिए थे, उसमें से दो तीन चैप्टर तो भाई दूर दूर तक economics के लग ही नहीं रहे थे। लेकिन आज जो हम पढ़ेंगे देवी सज्जनों, वो ऐसी चीजें पढ़ेगी जो एकदम रियल लाइफ में काम की है, जो एकदम रियल लाइफ में काम की है। जी हाँ, जो एकदम ही रियल लाइफ में काम की है, ऐसी चीजें अपन पढ़ने वाले, मतलब ही हम पढ़ने वाले डियर स्टूडेंट्स आज हम फाइनेंशियल मैनेजमेंट, राइट। और भाई नसीब देखना आपका, अब तक इंटरनेट ही नहीं था डियर स्टूडेंट्स, राइट, मेरा इंटरनेट कनेक्शन नहीं था, लेकिन अब थोड़ी देर जस्ट पहले ही रिस्टोर हुआ है, तो अपना लेक्चर भी एकदम स्मूथ चलेगा ऐसी मुझे उम्मीद है। और आप लोग सब कैसे हो? सर इसमें भी बैडमिंटन वाली है क्या? प्रथमेश इसमें बैडमिंटन वाली की मम्मी भी है बेटा, मतलब बैडमिंटन वाली छोड़ो, बैडमिंटन का बड़ा पूरा खानदान है, उसकी मम्मी भी है, उसके पापा भी है, और बैडमिंटन वाले की सहेली भी है। तो बेटा ये सारी चीजें अपन डिस्कस करेंगे। इसके पहले मुझे बताओ भाई रिजल्ट कैसे रहे आप लोगों के? सब बढ़िया भाई, आनंद मंगल कुशल मंगल जीवन में भाई। और बाकी क्या चल रहा है? मतलब हमारे यहाँ पे तो बड़ा Pune में बस कोविड ही कोविड चल रहा है, आपके यहाँ पे बताओ क्या चल रहा है? सर इसमें भी बैडमिंटन वाली है क्या? इस इसमें उनकी मम्मी है, देखो हिमांगी ने आपको बता भी दिया, हाँ उसमें इसकी मम्मी है, मतलब बड़ा सिर्फ मम्मी नहीं, बड़ा उसका पूरा खानदान है। और बैडमिंटन वाले की एक और सहेली है, उससे मैं आपको मिलवाता हूँ। चलिए उसके पहले जल्दी जल्दी से आ जाइए। चलो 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 सभी आगे क्या बड़ा मतलब ज्यादा नहीं, don't worry, मैं भी समझता हूँ बड़े खाने पीने का टाइम हो चुका है, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने का वक्त हो चुका है, ज्यादा नहीं पढ़ेंगे लेकिन जो एकदम काम का है ना बेटा, लक्ष्मी मैनेजमेंट। आज पढ़ाऊंगा मैं आपको लक्ष्मी मैनेजमेंट। सो देवी सज्जनों, भाइयों बहनों, भाई अगर आपको मेरा आवाज टकाटक आ रहा है, स्क्रीन टकाटक दिख रही है मेरे बैक एंड, मेरे पीछे है ना, थोड़ा बहुत हमने काम किया बेटा आप लोगों के लिए, तो जल्दी से वो लाइक बटन ठोको ठोको जल्दी, राइट, सो दैट मुझे समझ में आए सब कुछ क्रिस्टल क्लियर है, and then we can quickly start. Hello everyone, जल्दी जल्दी please, can I expect quick replies from you? मतलब यार फाउंडेशन की one of the most energetic batch थे आप। अब डाउट आ रहा है सच में एनर्जेटिक थे क्या, सब ढीले ढीले लग रहे हैं? मतलब बेटा अब तक तो कुछ हुआ भी नहीं, रात में सोने का टाइम हो गया क्या आप लोगों का 9 बजे ही, है ना? चलो जल्दी जल्दी करेंगे बेटा, प्लीज बी क्विक। ओके, कुछ बच्चे बोल रहे हैं नहीं सर अभी हम लाइक नहीं करेंगे, हमको डाउट लग रहा है, सो लाइक बटन दबाने से शायद हमारे गूगल पे में से आपके अकाउंट में कोई पैसे ट्रांसफर तो ना हो जाए, क्योंकि आज तो हम डेमो देखने आए सर फ्री वाला, है ना। तो सर लाइक बटन के साथ पैसे कटते हैं ऐसा सुना है सर। पाकिस्तान में मैंने देखा था, पाकिस्तान ने वीडियो बनाया था सर कि लाइक बटन ना दबाए, इंडियंस के लेक्चर को लाइक बटन दबाने से आपके अकाउंट में से पैसे कट कर सकते हैं। अच्छा बेटा ऐसा है तो सबसे पहले आपने घबराना नहीं है, है ना। आइए देवी सज्जनों, चलिए भाई बाकी सारी बातें हम बाद में करते हैं, जल्दी से आइए टॉपिक के साथ शुरू कर लेते हैं। दिसंबर में एग्जाम दिया था, दिया हूँ, बट रिजल्ट नहीं हो रहा और YES Academy को मिस कर रहा हूँ, इसलिए सेकंड मॉडल की क्लासेस शुरू। वाह प्रियांशु फैंटास्टिक बेटा, नाइस डिसीजन। चलो सो चलो, shall I quickly start then dear students? Okay let's go let's go let's go. ये लीजिए, आपको अभी मेरी स्क्रीन भी दिखेगी, ये रही अपनी स्क्रीन। एंड बस एक बार प्लीज डियर स्टूडेंट स्क्रीन दिख रहा है तो जल्दी से यार एक बार लाइक ठोक दो ताकि मुझे समझ में आए कि सब परफेक्ट है and we can quickly start. Can we quickly start then? Hello everyone, fantastic. अब बड़ा ध्यान से देखना, अब अगले जो मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ the fundamentals of financial management. अब सी डियर स्टूडेंट्स, C S double T pass होना ये बस एक बात है अपने आप में, इसको अब दूर दूर तक ऐसा मत समझना कि सर अभी हम cs बनने लग गए। कुछ बच्चे ऐसा पोस्ट डालते हैं कि सर लोग मुझसे कह रहे थे कि मेरे से cs नहीं हो पाएगा और आज मैं उनको कहना चाहता हूँ कि मैंने फर्स्ट Attempt में cs किया। बड़ा एक चीज़ समझना, वी आर वेरी हैप्पी कि आपका सी एस डबल टी निकल गया है, right, we are very happy, right. आपके मैसेज आते हैं, आपका प्यार आता है, बहुत बढ़िया लगता है। लेकिन dear students please make no mistake, अब आप बस cs की जर्नी स्टार्ट कर रहे हो, राइट। एंट्रेंस टेस्ट थी वो, क्या थी वो? एंट्रेंस टेस्ट, नाम में लिखा एंट्रेंस टेस्ट। दूर दूर तक ऐसा मत सोचना कि भाई अपना cs तो अभी हो गया, आपने बस एंट्रेंस टेस्ट दिया है। जो रियल कंटेंट है cs का, जो मजेदार कंटेंट है cs का, मैं नहीं कहूंगा टफ कंटेंट, बिल्कुल भी नहीं कहूंगा मैं टफ, क्योंकि टफ कंटेंट है ही नहीं, लेकिन जो सेंसिबल कंटेंट है, जो लॉजिकल कंटेंट है, जो रेलेवेंट कंटेंट है, जो आप रियल लाइफ में सच में यूज करोगे, अब वो शुरू होता है एग्जीक्यूटिव लेवल से। और डियर स्टूडेंट्स, बोलते मुझे बड़ी खुशी होती है कि उसमें जो मेरा ये सब्जेक्ट है फाइनेंशियल मैनेजमेंट, क्या बोलते हैं इसको बेटा? फाइनेंशियल Actually financial and strategic management है। तो ये जो फाइनेंशियल एंड स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट है डियर स्टूडेंट्स, ओके, मुझे बोलते हुए बेहद खुशी होती है कि this is one of those subject which is offering the most hottest, बेटा समझते हो, hottest careers in this century. मतलब अगर आप आज के कॉर्पोरेट वर्ल्ड में सबसे हॉटेस्ट करियर्स की बात करो ना, जहाँ पे सबसे ज्यादा बहुत डिमांड है, सबसे ज्यादा आपकी सैलरी है, सबसे ज्यादा डियर स्टूडेंट्स आपको एक तरह से आप बोलना आपके पैकेजेस है, आपकी रिस्पेक्ट है, तो डियर स्टूडेंट्स वो है फाइनेंस का फील्ड। मतलब भाई ये वो एरिया है जहाँ पे sky is the limit, in fact sky भी कम गिरे इतना। मतलब ऐसे ऐसे लोग हैं डियर स्टूडेंट्स जिन्होंने करोड़ ऑफ रुपीस के पैकेजेस कमाए हुए। सो वो बच्चे जो मुझे पूछते हैं सर क्या cs सिर्फ लॉ ही कर सकता है, क्या सर cs कुछ और कर ही नहीं सकता, मतलब हम सिर्फ लॉ पढ़ सकते हैं और लॉ के कंप्लायंसेस जो है कंपनी के पास सर उतना ही कर सकते हैं क्या, मतलब किसी कंपनी को हम लॉ के अलावा कुछ और दे ही नहीं सकते क्या? बड़ा बस यही तुम गलती करते हो। मतलब एक दौर था, बड़ा दौर था वो 2001 का डियर स्टूडेंट्स, 2001 के आसपास की कहानी है। सर क्या हुआ था उस टाइम पे? बड़ा उस टाइम पे ऐसा था कि अपने जो प्रोफेशनल कोर्सेज है, जैसे सीए है, cs है, cma है और भी थोड़े से, बट जो जिसमें फाइनेंस मेनली पढ़ा जाता है, ऐसे cs या cma वाले, या फिर accounting related, finance related, corporate world related knowledge पढ़ा जाता है, ऐसे cs या cma या अपने प्रोफेशनल कोर्सेज थे। बट इन सबने एक लेसन सीखा अपने प्रोफेशनल कोर्सेज ने। सर क्या लेसन सीखा? बड़े 2001 के आसपास का जमाना है, जब एक जमाना था डियर स्टूडेंट जहाँ एक एमबीए की, एक वेल क्वालिफाइड एमबीए की सैलरी इनसे कभी-कभी ज्यादा हुआ करती थी। एक एमबीए जिसने फाइनेंस में बहुत अच्छा किया हुआ है, जिसने फाइनेंस में एक्सपर्टीज ली हुई है डियर स्टूडेंट्स, उसकी सैलरी इन प्रोफेशनल कोर्सेज से ज्यादा, मतलब जिसने मेहनत कर करके बड़ा सीए बना, इतना मेहनत कर करके वो cs बना, मान लीजिए उसने cma की डिग्रीज दी, और डियर स्टूडेंट्स इतना करने के बाद भी एक एमबीए की सैलरी cs या cma से ज्यादा, से ये कैसे क्या हो गया सर? मतलब क्या, मतलब क्या, क्या कौन से हमने पाप किए से पुराने जन्मों ने कि इन लोगों की सैलरी कम और एमबीए की सैलरी ज्यादा हो गई? Harshit Mangla, thank you so much बेटा, थैंक यू सो मच यार, आई लव यू मोर, है ना। चलिए देखिए sir, is there any free class for C, C S double T? Manjushree Shetty, ये चैनल बेटा YES Academy for CS, हजारों बच्चे यहाँ से पास हुए हैं, हजारों और पास होंगे। फ्री में सी एस डबल टी यहाँ पे चल रहा है, you can do it here. अपने यहाँ पे सी एस डबल टी के लाइव Lectures रहते हैं, वो भी एब्सोल्युटली फ्री। ओके सो सर ऐसा क्या हो गया कि इनके सैलरीज कम और इसकी सैलरी ज्यादा? पर बहुत इंपॉर्टेंट बात है समझना जरा, क्यों एमबीए की सैलरी ज्यादा थी इनसे 2001 के आसपास में कुछ एमबीए की? क्यों डियर स्टूडेंट्स ये सब सीए हो, cs हो, cma हो, ये सब कहीं ना कहीं डियर स्टूडेंट्स कोई ना कोई कंप्लायंस का ध्यान देते थे। जैसे सीए क्या करता था, accounts related compliance, direct tax related compliances, ये प्योरली सीए देखता था। cs का देखता था dear students legal compliances, law related compliances, और सीए में थोड़ा सा कॉस्टिंग रिलेटेड कंप्लायंसेस देखता था। अब प्रॉब्लम क्या थी, ये तीनों महारथी थे अपने अपने क्षेत्र में, लेकिन ये सिर्फ कंपनी को कंप्लाई कैसे करते वो सिखाते थे। कंप्लाई कर भाई, कंप्लाई कर भाई, लॉ में लिखा है भाई, कायदे में लिखा है भाई, कानून में छपा है वह, कंप्लाई कर नहीं तो पेनल्टी, कंप्लाई कर नहीं तो पनिशमेंट, कंप्लाई कर नहीं तो प्रिजनमेंट।
कंप्लाई कंप्लाई कंप्लाई, कंपनी बोलते थे यार बस बस, अरे मैं बिजनेस कब करूं, मुझे भी ग्रो करना है, मुझे भी एक बड़ी कंपनी बनना है। उसका कंप्लायंसेस कंप्लायंसेस कंप्लायंसेस, ये रूल है, ये लॉ है, ये लॉ है। अरे वो तो मैं करता हूँ, लेकिन मुझे मेरे बिजनेस को ग्रो करना है, इंप्रूव करना है, बढ़ाना है, मैनेज करना है मुझे मेरे फाइनेंस को, मैनेज करना है मुझे मेरी लक्ष्मी को। यार उसके बारे में तो कुछ बताओ कैसे ग्रो करें। <coughs> बोले नहीं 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 <laughs> वो हमारे इसमें नहीं आता भाई, हमारे इसमें आता है कंप्लायंसेस। हम आपको बता सकते हैं लॉस क्या है, हम आपको बता सकते हैं अकाउंटिंग लॉज, टैक्सेशन लॉज, मतलब corporate laws, costing related cost audit के लॉज, ये हम आपको बता सकते हैं। बोला चलो ठीक है। फिर फिर कंपनी बोला लो चली मैं टेड़ेंग, कंपनी बोल रही बेटा लो चली मैं, मैं अपनी आप बना दो, आप मेरी बैलेंस शीट बना दो, आप मेरे जो कंप्लायंस सर्टिफिकेट है वो सब दे दो मुझे, मैं वो सब लेके एक एमबीए के पास जाता हूँ। बोला भाई वहां क्यों जा रहा है तू, उसकी क्या जरूरत है हमें ना, अरे तुम सिर्फ कंप्लायंस सिखाते हो। ये एमबीए फाइनेंस फाइनेंस की जो अच्छे कॉलेजेस के ट्यूशन थे, ये क्या करते थे, ये आपकी कंपनी को, कंपनी के फाइनेंस को मैनेज करना सिखाते थे। मतलब मान लीजिए कंपनी की डियर स्टूडेंट्स एक बैलेंस शीट है, इस बैलेंस शीट में वो अपनी पोजीशन कैसे इंप्रूव कर सकता है, अपने कैपिटल में डियर स्टूडेंट्स वो क्या बदलाव ला सकता है, कैपिटल स्ट्रक्चर में क्या चेंज कर सकता है कि उस कंपनी की जो वैल्यू है, जो उसकी वर्थ है, जो नेटवर्थ है dear students, value of the firm है, वो बढ़ जाए। क्या कर सकता है, क्या उसने लोन यूज करना चाहिए, क्या उसने इक्विटी यूज, कंपनी ने कौन सा फाइनेंस यूज करना चाहिए, ये वो सिखाता था। वो बताता कि हे कंपनी, जैसे मान लीजिए सीए बोलता था इस कंपनी को, हे कंपनी तेरी बैंड बज चुकी है बेटा, तेरी बैंड बैंड बज चुकी है, वाट लग गई है तेरी, देख तेरे पीएनएल को देख के दिख रहा है कि तेरा एकदम लॉस चल रहा है, देख तेरे बैलेंस शीट को देख के लग रहा है भाई तू तो डूबेगा। कंपनी ने कहा सीए साहब, कंपनी ने कहा सीएस साहब, cma साहब, ठीक है मुझे समझ में आ रहा है मेरी बैंड बजी हुई है, आप बताए ना कि मैं इंप्रूव कैसे करूं। नहीं नहीं वो <laughs> ते आमच्या कोर्समध्ये नाहीये, हमारे कोर्स में वो नहीं आता। एंड हेंस डियर स्टूडेंट्स, ये इलाज देते थे, इलाज, ये प्रॉब्लम बताते थे, ये इलाज देते थे, और इसकी वैल्यू एक ज़माने में ज़्यादा थी। और फिर तब डियर स्टूडेंट्स हमारे इंस्टीट्यूट ने एक चीज़ समझी कि हम सिर्फ प्रॉब्लम बताते हैं यार, हम इतना पढ़ते हैं, लेकिन बस क्योंकि फाइनेंस जो आज का सबसे हॉट टॉपिक है भाई, हर कंपनी को एट द एंड चाहिए क्या फाइनेंस, आपको चाहिए क्या फाइनेंस, आप इतनी मेहनत क्यों ले रहे हो फाइनेंस। मतलब कंप्लायंसेस तो है, वो तो इंपॉर्टेंट है, लेकिन कंप्लायंसेस तो तब मैं करूं जब मेरे फाइनेंसेस का ध्यान हो। फाइनेंस ही नहीं चल रहा है यहाँ पे और तुम बोल रहे हो कंप्लायंस करो, कंप्लायंस करो, कंप्लायंस करो। एंड तब डियर स्टूडेंट्स, तब से लेके आज तक तीनों प्रोफेशनल कोर्सेज में आप देखना डियर स्टूडेंट्स, वो सब्जेक्ट जो एकदम ही कॉमन है, जो हर जगह आप देखोगे, वो है फाइनेंशियल मैनेजमेंट। चाहे सीए पढ़ो वहां पे भी है, चाहे cs पढ़ो वहां पे भी है, चाहे cma पढ़ो वहां पे भी है, चाहे एमबीए पढ़ो वहां पे भी है, चाहे बीबीए करो वहां पे भी है। फाइनेंशियल मैनेजमेंट, फाइनेंस का मैनेजमेंट, उर्फ हाउ टू मैनेज लक्ष्मी। मतलब लक्ष्मी कहां से आती है?
लक्ष्मी <coughs> कहां से आती है, लक्ष्मी कहां को जाती है, कहां से लक्ष्मी आएगी, कहां लक्ष्मी जाएगी, कैसे मैं लक्ष्मी को करूं मैनेजमेंट। और बड़ा हम पढ़ने वाले हैं इस सब्जेक्ट में लक्ष्मी मैनेजमेंट। सर आपने तो कहा हमारा सब्जेक्ट का नाम फाइनेंशियल एंड स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट है, हम समझ गए कि सर इसमें हम फाइनेंस का मैनेजमेंट पढ़ने वाले। सर वो कितने मार्क का है? बेटा 100 में से 60 मार्क्स रफली फाइनेंशियल मैनेजमेंट के, और बचे हुए जो 40 मार्क है डियर स्टूडेंट्स वो है strategic management. Sir strategic management मतलब क्या कि डियर स्टूडेंट्स अब जो तुम economics में थोड़ा बहुत पढ़ते थे ना, सब थियोरेटिकल चीजें, अब एग्जैक्टली उसके एक तरह से आप देखना उसका नेक्स्ट लेवल वो है उसका प्रैक्टिकल इंप्लीकेशन। कि थियोरी में पढ़ना सिंपल है, डिमांड सप्लाई, डिमांड फोरकास्टिंग करना वगैरह, लेकिन एक कंपनी कैसे अपनी चीजों को स्ट्रैटेजाइज कर सकती है, कैसे जियो ने डियर स्टूडेंट्स अपना फ्री इंटरनेट देके कई सारे कंपनीज की बैंड बजा दी टेलीकम्युनिकेशंस की, लेकिन फिर भी ऐसे जियो को भी डियर स्टूडेंट्स फिर भी एयरटेल ने फिर भी अपना कस्टमर बेस कई हद तक बहुत देर तक मेंटेन रखा। ऐसा क्या किया एयरटेल ने कि जियो की इतने सिवियर, इतने इंटेंस पॉलिसी में भी वो सर्वाइव कर गया। छह छह महीने फ्री दे रहे थे जियो, वोडाफोन आइडिया को मर्ज होना पड़ा, इतने लेवल तक का डियर स्टूडेंट्स का कस्टमर बेस टूट गया क्योंकि जियो ने दिया छह छह महीने फ्री। फिर डियर स्टूडेंट्स एयरटेल ने क्या दिमाग लगाया, क्या ऐसा स्ट्रैटेजी वो यूज कर रहे हैं डियर स्टूडेंट्स जो ऐसे कंपटीशन में सर्वाइव कर पाए? क्या ऐसी स्ट्रैटेजी है, क्या ऐसी स्ट्रैटेजी सर एप्पल यूज कर रही है कि इतने सारे कंपनीज एक तरफ और अकेला एप्पल एक तरफ, क्या ऐसी स्ट्रेटेजी वो यूज कर रहे हैं सर? सर मतलब कल हम कंपनी के बड़े मैनेजर्स बनने वाले, सर कल हम जब cs बनते हैं तो हमको एक कंपनी का मैनेजर, एक की मैनेजर कहा जाता है, की मैनेजरल पर्सोनल कहा जाता है, की मैनेजरियल पर्सोनल। सर हम की मैनेजरल पर्सनल बन के अगर हम हमारी कंपनी का भला ही नहीं कर पाए, अगर हम कंपनी का फाइनेंस ही नहीं कर पाए, अगर हम कंपनी, कंपनी का हमारा स्ट्रैटेजी नहीं बना पाए तो क्या फायदे करेंगे? एंड हेंस डियर स्टूडेंट्स आपके इंस्टीट्यूट ने एक बहुत सही डिसीजन लिया कि ये मेरा सब्जेक्ट जो है फाइनेंशियल स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट, पहले बड़ा ये होता था cs professional लेवल पे। जी हाँ सही सुना आपने बेटा, कहाँ का सब्जेक्ट है ये? ये बेटा cs professional लेवल का सब्जेक्ट, cs professional में बच्चे पढ़ते थे इस सब्जेक्ट को, और वहां से कंपनी इंस्टीट्यूट ने उठाया कि अरे मेरे ये यंगस्टर्स, अरे मेरे ये यंग बच्चे, अरे ये कल जाके बनने वाले फ्यूचर cs, ये कंपनी के बनने वाले कल की मैनेजरल पर्सनल्स, और ये कंपनी के की मैनेजर्स बनेंगे, और इनको अपने कंपनी की स्ट्रेटेजी बना देना है, सिर्फ लॉ ही पढ़ाना है क्या इनको? इनको जल्द से जल्द बताना पड़ेगा कि कंप्लायंसेस एक पार्ट है cs का, बट cs मतलब सिर्फ कंप्लायंस नहीं बेटा, इतनी छोटी दुनिया नहीं है अपनी कि हम सिर्फ लॉ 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 और कंपनी को बोले ये कर ये कर, ये लॉ में लिखा ये कर ये कर, ये रेजोल्यूशन उसमें इतना रहना चाहिए, इसमें इतनी वोटिंग रहनी चाहिए, इतना कोरम रहना चाहिए, ऐसे ही पास करेंगे, ये करना पड़ेगा, इतना टाइम पीरियड लगेगा, नोटिस में इतनी गैप होनी चाहिए। अरे मेरी कंपनी तुझे कंप्लायंस भी करना है, लेकिन हे मेरी कंपनी मैं तेरा की मैनेजर पर्सनल हूँ, I am CS, मैं इसी कंपनी को बढ़ाना भी तुझे सिखाऊंगा, मैनेज करना भी तुझे सिखाऊंगा। हम देखेंगे कि हमारी कंपनी की वर्थ बढ़े, हमारे जो ओनर्स है, हमारे जो शेयर होल्डर्स है, हमारे जो इन्वेस्टर्स है, हमारे जो स्टेक होल्डर्स है, इन सब में रियल वेल्थ क्रिएशन हो। और ये करना अनिवार्य है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यही हम सब चाहते हैं। आप आपकी जो मान लीजिए आपकी जो कंपनी होगी, आपकी जो कंपनी के स्टेक होल्डर्स होंगे, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है और ये इंडिया की आम आदमी है, हर कोई चाहता है डियर स्टूडेंट्स वही प्रोग्रेस, और वो अपने कंप्लायंस में सिर्फ नहीं है। हेंस इंस्टीट्यूट ने इतना बड़ा अच्छा डिसीजन लिया डियर स्टूडेंट्स आपको मद्देनजर रखते हुए कि ये सब्जेक्ट जो प्रोफेशनल लेवल पे था कि आपको अभी से ये अंदर एक जल जाए कि अपनी दुनिया सिर्फ कंप्लायंस नहीं बेटा, हम की मैनेजरियल पर्सोनल है कंपनी के, की मैनेजरियल पर्सोनल इंपॉर्टेंट। की मतलब समझते हो, हम बोलते हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, मान लीजिए मित्रों, और हम कहते हैं कि देश का प्रधानमंत्री इस देश का एक की मैनेजरियल पर्सोनल है। की मैनेजरियल पर्सोनल, की मतलब क्या, हम बोलते हैं prime minister is a key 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 person for the country's, what you could say, country's political management. Key person मतलब क्या, सबसे इंपॉर्टेंट पर्सन। सिमिलर डिसीजंस आप बनने वाले हो कंपनी के की मैनेजरियल पर्सन, और आपको कि आज से आपके दिल में क्यूरियोसिटी तैयार हो जाए, एक लव क्रिएट हो जाए फाइनेंस को मैनेज करने का, क्योंकि आपको कंपनी को ग्रो भी करना है, आप बहुत सारे रोल्स निभाने वाले, इसलिए इंस्टीट्यूट ने बहुत सही डिसीजन लिया। दे इंश्योर्ड कि they enable you, right, they enable you with this knowledge and hence they got this subject from professional level to executive level. तो सबसे पहले भी मैं icsi का धन्यवाद देता हूँ। खैर अभी डिसीजन लेके दो तीन साल हो गए, फिर भी बहुत ही सोचकर इंस्टीट्यूट ने एक अच्छा डिसीजन आपके लिए लिया कि एक रेलेवेंट सब्जेक्ट को प्रोफेशनल और फाइनल लेवल में आपको अचानक से दिखाना कि देखो कितना एक और बड़ा डोमेन है जिसमें आप एक काम कर सकते हो, उसको उठाकर उन्होंने एग्जीक्यूटिव लेवल पे लाया कि बेटा आज से ही तू तेरे दिल में एक ज्वाला जला ले कि तुझे ये भी कर सकता है तू, और आज तेरे दिल में क्यूरियोसिटी हो गई तो प्रोफेशनल लेवल तक जाने तक तो उसको और डेवलप कर सकता है। एंड हेंस डियर स्टूडेंट्स, आइए शुरू करते हैं ये बहुत जबरदस्त सा सब्जेक्ट जिसका नाम है फाइनेंशियल। से एमबीए और cs है, मतलब मैं नहीं समझा cs की सैलरी कितनी है फ्रेशर की। ओ गॉड, बड़ा इन सब के बारे में हम बाद में बात कर लेंगे, एक बार के लिए मैं लेक्चर लेके आ जाता हूँ, राइट। लेकिन मैं अभी के लिए अपना सब्जेक्ट जो डियर स्टूडेंट्स वो अपन आगे लेके चलते हैं, फिर अपन ये सारी बातें कर लेंगे, सैलरी कितनी है, बाकी हम कितना कमाएंगे, सब और कैसे कमा सकते हैं, सर हाईएस्ट सैलरी क्या है, सर मिनिमम सैलरी क्या है, सारी बातें करेंगे डियर स्टूडेंट्स। आइए, लेकिन ये समझ लेना कि जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट है बड़ा ये सिक्सटी मार्क्स का है, जो स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट है फोर्टी मार्क्स का है। अब इस सिक्सटी, सिक्सटी से लेकर सिक्सटी फाइव पकड़ना आप डियर स्टूडेंट्स, थोड़ा सा चेंज हो सकता है, एग्जैक्ट सिक्सटी मत पकड़ना। अब बड़े सिक्सटी में भी ऐसा है <coughs> कि अराउंड थर्टी मार्क्स का आपको थ्योरी क्वेश्चंस आएंगे और अराउंड थर्टी मार्क्स के डियर स्टूडेंट्स आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आएंगे, है ना। सो ये मेरा सब्जेक्ट जो डियर स्टूडेंट्स इसमें प्रैक्टिकल भी है, ये आपके सिर्फ लॉ या दूसरे थ्योरी सब्जेक्ट जैसा नहीं जहाँ पे थ्योरी थ्योरी काफी होती है, प्रैक्टिकल कम, यहाँ पे प्रैक्टिकल का एक वेटेज अच्छा खासा है, फेयर है। ऑलमोस्ट देखो तो साठ मार्क में तीस मार्क का प्रैक्टिकल है, तीस मार्क का थ्योरी। और वैसे डियर स्टूडेंट्स का जो स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट है ये पूरा का पूरा चालीस मार्क्स जो है डियर स्टूडेंट्स ये थ्योरी है। लेकिन fm में जरा ध्यान रखना, fm में भले मैं कहता हूँ कि तीस मार्क की थ्योरी है, बट डियर स्टूडेंट्स ये जो थ्योरी रहती है ये प्रैक्टिकल बेस्ड थ्योरी रहती है।
सर प्रैक्टिकल बेस्ड थियरी क्या रहती है? मैं आपको ये सब पढ़ाऊंगा डियर स्टूडेंट्स। आपको जो नोट्स मिलेंगे, नोट्स में आपको बेसिकली डियर स्टूडेंट्स देखना तीन टाइप की चीजें मिलेगी। एक तो सब कुछ कंप्लीट थियोरी डियर स्टूडेंट्स रहने वाली है, एकदम मस्त चार्ट और कलर्ड फॉर्मेट में। मतलब ऐसा बुक खोला कि मजा आना चाहिए एकदम, अरे बुक खोला कि मजा आ गया, हाय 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 जी बाउल हो गया, जी बाउल हो गया, क्या बुक बनाई है सर। मतलब सब कुछ चार्ट फॉर्मेट में, थियोरी तो होगी, fm के थियोरी के एमसीक्यूज होंगे अलग से, fm के प्रैक्टिकल एमसीक्यूज होंगे अलग से, आपके sm के और एमसीक्यूज होंगे। और ये थियोरी भले कहा मैंने fm में थर्टी मार्क्स की थियोरी है, पर ये प्रैक्टिकल बेस्ड थियोरी होती है। मतलब ऑल्दो कैलकुलेशंस नहीं करने, लेकिन प्रैक्टिकल लॉजिक्स को अप्लाई करके आपको बताना है कि इस सिचुएशन में क्या सही रहेगा। भले आपको आंसर कोई आंकड़ों में नहीं देना है, आपको नहीं निकालना है कि the answer is rupees six hundred thirty two या थर्टी थ्री, मत निकालो ऐसा आंसर। बट आपको ये बताना है सोच कर कि जो सिनेरियो दिया है इस सिनेरियो में क्या होगा, बढ़ेगा घटेगा, एग्जैक्ट आंकड़ा नहीं बोलना है, बट जो लॉजिक लगा है dear students, that actually is a practical based theory. मतलब थियोरी क्वेश्चन पूछा है बट एक्चुअली एक प्रैक्टिकल केस जैसा है, ये आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि क्या इंपैक्ट पड़ रहा है इन वेरिएबल्स के ऊपर, डिपेंडेंट वेरिएबल्स के ऊपर, इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स के ऊपर, और फिर आपको डियर स्टूडेंट्स आपका जवाब देना पड़ेगा, right. So this is a fantastic new area, मतलब you would love this. और आपको ऐसा लगा यार बेस्ट किया मैंने, मतलब कितना बढ़िया कंटेंट है। थ्योरी भी हम पढ़ते हैं, लॉ वगैरह भी हम पढ़ते हैं, हम लीगल कंप्लायंसेस भी पढ़ते हैं, हम अकाउंट्स भी थोड़ा पढ़ लेते हैं, हम फाइनेंशियल मैनेजमेंट भी समझते हैं। So the entire syllabus has been designed so so they can it can empower you to get more of, out of your profession, more out of your profession. मतलब cs मतलब लॉ, इस सोच को बस मिटाना है ना। cs में एक की मैनेजरियल पर्सनल है, वो दस चीजें कर सकता है। जी सर समझ में आ गया। सो रफली fm में सर थर्टी मार्क्स का तो प्योर प्रैक्टिकल है, थर्टी मार्क्स की थियरी, और sm तो पूरा पूरा थियरी है। तो हम ऐसा कंक्लूड कर लेते हैं कि थो-, थोड़ा थियरी ज्यादा है, बट नहीं, आप ऐसा ही समझो कि fm में भले थियरी आती है तीस मार्क्स की, बट ये प्रैक्टिकल बेस्ड थियरी है। So FM is overall a more of a practical subject and strategic management is purely a theoretical subject. Done बेटा, यहाँ तक का क्लियर है? क्लियर? हर्षित पूछ रहा है सर आप कौन से लक्ष्मी की बात कर रहे हो? बेटा जो तू सोच रहा है ना बरोबर बेटा, मैं उसी लक्ष्मी की बात कर रहा हूँ। लेकिन चलिए बेटा आज शुरू कर लेते हैं आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट। फटाफट से पढ़ेंगे एकदम प्यार से, हंसते खेलते बेटा पंद्रह बीस मिनट के लिए मस्त पढ़ लेते हैं। I know थोड़ा सा आपका फैमिली टाइम हो गया, लेकिन थोड़ी लक्ष्मी की बात समझ लेते हैं, क्योंकि लक्ष्मी अगर मैनेज्ड है तो बहुत कुछ लाइफ का मैनेज्ड है ना। So come up let's start financial management. सब इस फाइनेंशियल मैनेजमेंट में हम क्या पढ़ेंगे बेटा, आप देखना, ऐसा सोचिए कि आपके इलेवेंथ स्टैंडर्ड की अगर मैं आपसे सबसे पहले पूछूं मैं आपको कि आपने इलेवेंथ में मान लीजिए अगर आपने कॉमर्स लिया होगा, काफी सारे बच्चे ऐसे हैं we know जिन्होंने साइंस लिया होगा और अब डायरेक्टली cs में आए। But for those who had taken up, who had chosen commerce in 11th, if I asked you what was the first journal entry that you said in 11th standard, तो भाई फर्स्ट जर्नल एंट्री आपकी यही थी डियर स्टूडेंट्स, यही क्वेश्चन था हमेशा यही एग्जाम में भी आता था। Mister X started business with cash, started business with cash या started business with capital, started business with cash rupees से जो भी दिया रहेगा वन लाख रुपीज या रुपीज टेन लैक्स। और आपको कहते थे बड़ा इसका जर्नल एंट्री पास करो, और आप कहते थे कि कैश आ रहा है या बैंक में पैसा आ रहा है, सो कैश आता है तो कैश अकाउंट डेबिट, है ना, आप करते थे cash account debit to capital account, है ना। <coughs> ये आपकी फर्स्ट जर्नल एंट्री। बड़ा बड़ा क्या आपको ये आपका बचपन का कॉन्सेप्ट बड़ा भूल नहीं जाना रे, क्या ये बचपन का कॉन्सेप्ट आपको आज भी याद है? क्या इलेवेंथ में यही वो जर्नल एंट्री थी जो आपके एग्जाम में भी आई थी? फर्स्ट ट्रांजैक्शन हमेशा यही रहता था, Mister X started business with cash rupees ten thousand, rupees one lakh, फिर उसने फर्नीचर खरीदा वगैरह वगैरह। तो भाई जब मिस्टर एक्स कैश लेकर आते थे या कैपिटल लेकर आते थे, एक मिस्टर एक्स का बिजनेस छोटा था तो वो टेन थाउजेंड वन लाख का कैपिटल लेके आया, समझ में आया। अब डिसीजन मान लीजिए आपको रिलायंस जैसा बिजनेस करना, सिर्फ रिलायंस जैसा बिजनेस करना मतलब बड़ा बड़ा रिलायंस जैसा बिजनेस करना मतलब ये बड़े बड़े पहाड़, बड़े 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 पहाड़ में, बड़े बड़े पहाड़ में डियर स्टूडेंट्स ये बहता हुआ समंदर या नदी, नदी जो आके समंदर को मिल रहा है, इस समंदर में बड़ा रिलायंस करना चाहता है डिगिंग और डिग करके डियर स्टूडेंट्स ये जो कंकड़ है, ये पत्थर है, इनको हटाकर वो अंदर जाके डियर स्टूडेंट्स जो पेट्रोल है वो निकालना चाहता है। और ये सब करने के लिए डियर स्टूडेंट्स उनको चाहिए टू थाउजेंड करोड़। मतलब मिस्टर एक्स जैसा टेन थाउजेंड रुपीज में काम नहीं होने वाला है कि टेन थाउजेंड रुपीज लाया बिजनेस चालू हो गया, वाह। पान मसाले का बिजनेस नहीं है जी ये। सर ये है क्या बेटा, इसको क्रोर्स ऑफ रुपीज लगने वाले और उनको बहुत कैपिटल रेज करना है। अब जब तक इलेवेंथ में हो तब तक ये चलता है, मिस्टर एक्स कैश लेकर आ गए, खेल खत्म। अब जब एक बड़ी कंपनी आती है तो बड़ी कंपनी आपसे पूछने वाले हो है कि managerial personnel, can you help me in this? और आप कहोगे नहीं नहीं सर, मैंने सिर्फ ना लॉ पढ़ा था सर, मतलब मैंने बाकी सब ऑप्शनल ऑप्शन पे रखा था सर, मैं नसीब से भगवान का आशीर्वाद था सर, भगवान का आशीर्वाद था, एक सौ आठ बार सर माला गिर के गया था, भगवान का नाम लेके गया था सर, इसलिए पास हो गया सर। तो नालायक को बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी, बहुत बड़ा पैकेज हाथ से निकल जाएगा अगर तुम ये नहीं समझ पाए तो। सर तो आप ये बताइए ना, समझना क्या है? देख तो बड़ा सबसे पहले कंपनी आपसे ये पूछेगी कि अगर मुझे कैपिटल लेना ही है तो मैं कैपिटल कौन सा लूं? सर कौन सा लूं मतलब, मतलब मैं क्या इक्विटी शेयर कैपिटल रेज करूं, क्या मैंने मार्केट में प्रेफरेंस शेयर्स देने चाहिए, क्या मैंने मार्केट में डिबेंचर्स देना चाहिए, या मैंने बैंक से एक टर्म लोन लेना चाहिए? क्या मैंने बैंक से बड़ा कमाने की एवरीबॉडी, क्या बहुत काम की बात है बेटा, बहुत काम की बात। हाईएस्ट पैकेजेस आपको इसमें दिखेंगे आज की तारीख में, हाईएस्ट पैकेजेस। फाइनेंस मैनेज करना जिसको आता है, लक्ष्मी मैनेज करना जिसको आता है, वो अपनी भी लक्ष्मी मैनेज करता है, वो दूसरों की भी लक्ष्मी मैनेज करता है, वो अपने घर वालों की भी लक्ष्मी मैनेज करता है और अपने कंपनी की भी लक्ष्मी मैनेज करता है। और जो लक्ष्मी मैनेज कर सकता है आज की तारीख में, वो सब कुछ कर सकता है, मतलब समझ लो वो सब कुछ कर सकता है, राइट। सो अगर एक कंपनी डिसीजन शुरू होती है <coughs> सो ध्यान से देखेंगे, एक कंपनी स्टार्ट की तो आपकी कंपनी आपसे पूछेगी है कि मैनेजरल पर्सनल साहब हमें बताए कि हम हमारे कंपनी का कैपिटल कहां से लेकर आए। हमने तो सुना है मार्केट में इक्विटी शेयर्स भी मिलते हैं, हमने तो सुना था विकास के लेक्चर में सर कि सर सिक्योरिटीज काफी सारी होती है सर, मार्केट रहता है, शेयर मार्केट रहता है, बुलिश रहता है, बेरिश रहता है, कब रहता है, बढ़ता है इक्विटी शेयर वगैरह, तो क्या हम उस इक्विटी शेयर में से पैसे लेके आ जाए? क्या हमने प्रेफरेंस शेयर से पैसे उठाना है सर? हमने डिबेंचर्स लेने हैं, क्या हमने सर टर्म लोन से पैसा लाना है? बताओ ना कि कंपनी का कैपिटल हम कहां से लाए, हम ये कंपनी का कैपिटल कहां से लाए, बताए। आप हो की मैनेजरियल पर्सोनल। अरे अरे, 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 इतना बड़ा पोजीशन देकर रखा है लॉ में cs को। अरे अच्छा, ये जो मैं बोल रहा हूँ ना KMP, KMP की मैनेजरियल पर्सोनल, ये मैंने दिया हुआ नाम नहीं है आप लोगों को, ये लॉ में लिखा है कि CS would be considered as a key managerial person. Law में बेटा, ये नोट्स वोट्स में नहीं लिखा, ये लॉ में लिखा है, आपकी ये पोजीशन है। तो आप की मैनेजर पर्सनल, अब की मैनेजर पर्सनल बोलने से तो कोई की नहीं बनता ना, नॉलेज चाहिए। तो बेटा फिर आपको कंपनी को बताना है कि सर आप कैपिटल लाएंगे भी तो नंबर वन आप कहाँ से लाएंगे, तो आप पढ़ेंगे बेटा सोर्स ऑफ फाइनेंस। क्या पढ़ेंगे आप? सोर्स ऑफ फाइनेंस। अलग अलग सोर्सेस है, इसमें से हमको देखना है डियर स्टूडेंट्स कि कंपनी के लिए कौन सा बेस्ट रहेगा, कंसिडरिंग कंपनी का रिस्क क्या है, कंसिडरिंग कंपनी को कॉस्ट कितना इंकर करना है। क्योंकि आप कोई भी कैपिटल आइए डियर स्टूडेंट्स, आप लोन लेकर आइए, लोन लेकर आएंगे तो इंटरेस्ट देना पड़ेगा, डिबेंचर लिया उस पर इंटरेस्ट देना पड़ेगा, अपनी इक्विटी शेयर से पैसे उठाए डियर स्टूडेंट्स, इक्विटी शेयरहोल्डर्स को, प्रेफरेंस शेयरहोल्डर्स को डिविडेंड देना पड़ेगा। सो कंपनी को सोच समझ कर लेना है कि मैं लोन लूं क्या मैं इक्विटी शेयर से पैसा उठाऊं। और ये सोर्स ऑफ फाइनेंस तो आप सीखोगे, साथ साथ में आप सीखोगे कि अलग अलग सोर्स में कितनी रिस्क रहती है, कंपनी के लिए कौन सा बेस्ट रहेगा कॉस्ट के हिसाब से, रिस्क के हिसाब से। तो यहाँ पे बड़ा आपको मेरे सिलेबस के दिखा दिए, एक है सोर्स ऑफ फाइनेंस और दूसरा जो डियर स्टूडेंट्स है वो है कॉस्ट ऑफ फाइनेंस या कॉस्ट ऑफ कैपिटल। कि आप जो भी पैसा उठाओगे उसको एक कॉस्ट आने वाला है, सो कॉस्ट ऑफ कैपिटल ये भी अपन पढ़ेंगे। तो सर सिलेबस के दो चैप्टर्स आपने बता दिए, आप कोशिश क्या करो बेटा, मैं आपको पूरा सिलेबस अपना बता रहा हूँ, वो भी इंडेक्स बनाए, इंडेक्स नहीं बनाएंगे अपन, लॉजिकली पढ़ेंगे कि इंस्टीट्यूट ने आपके लिए डियर स्टूडेंट्स ऐसा ही इंडेक्स क्यों बनाया। देखो कितना लॉजिकल है आपका पूरा कंटेंट। तो आपको सबसे पहले पढ़ना क्या है बेटा, सोर्स ऑफ फाइनेंस कि कंपनी कहां से ला सकती है। दूसरा लाया भी तो कॉस्ट क्या होगा, आपको पढ़ना है कॉस्ट ऑफ कैपिटल। ठीक है सर, समझ में आ गया। तो ये हम बनेंगे कंपनी को, हमारे बड़े बड़े कंपनीज को अगर हम कल जा रहे हैं डियर स्टूडेंट्स, तो हम उनको बताने में, हम उनको बताएंगे कि कौन सा कैपिटल उनके लिए बेस्ट होगा। अब सर कंपनी कैपिटल लेकर आई, why does a company need capital in the first instance? आप मुझे बताइए कंपनी को कैपिटल की जरूरत क्यों है? चार बॉक्स, यस एवरीबॉडी, फटाफट से मुझे बताइए कि कंपनी इतना कैपिटल रेज क्यों करती है? कि सर कंपनी को करना है बिजनेस।
बिजनेस करना है कंपनी को। अच्छा, सो क्या क्या लगता है बिजनेस के लिए? कैपिटल क्यों लाया था सर? इस कैपिटल को ऐसा कांच की पेटी में रखकर देखने के लिए नहीं लाया, हाय मेरा कैपिटल कितना सारा है, वाह इट्स लुकिंग सो गुड। मतलब कैपिटल कोई कंपनी क्यों लेती है? टाइम पास के लिए थोड़ी लेती है कैपिटल। कोई भी कंपनी इसलिए कर पाए। या बिल्कुल सही Ankit, to operate the business, मतलब ही बिजनेस चलाने के लिए कंपनी डियर स्टूडेंट्स बहुत सारे असेट्स में इन्वेस्ट करेगी। और बेटा यह आपको पढ़ना है एक चैप्टर कि कंपनी बड़े बड़े असेट्स में जब इन्वेस्ट करती है तो इतने बड़े इन्वेस्टमेंट डिसीजंस कंपनी कैसे लेती है। सब रियल लाइफ में बेटा, सब रियल लाइफ का अपन पढ़ाएंगे, हम आपको सब पढ़ाएंगे रियल लाइफ में कि कंपनी अपने इन्वेस्टमेंट डिसीजंस कैसे इवैल्यूएट कर सकती है, कौन सी मशीन खरीदनी है, कौन सी मशीन खरीदनी है कंपनी को डियर स्टूडेंट्स एसी लगवाना है, आपको पूछा जाएगा एसी कौन सा लगा है, थ्री स्टार एसी लगा है क्या फाइव स्टार एसी लगवाया है? सो फाइव स्टार लगाओ बेटा, फाइव स्टार कॉस्टली आता है, महंगा है, बट एक बेस्ट है बेटा, इसका इलेक्ट्रिसिटी का खर्चा कम है। और वही उल्टा थ्री स्टार का है, थ्री स्टार सस्ता है पर उसका इलेक्ट्रिसिटी का खर्चा ज्यादा आता है। अब डियर स्टूडेंट्स ऐसे में आपको पूछा जाएगा कि बताओ कि क्या इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, और वहां पे टेक्निक्स है जिसे आप डिसाइड कर सकते हो कि कौन से कंपनी के लिए फाइव स्टार एसी अच्छा है, अच्छा है जहाँ लाइट का बिल कम आता है बट एसी महंगा आएगा, और कौन से कंपनीज के लिए थ्री स्टार एयर कंडीशनर अच्छा रहेगा। <clears throat> तो ये भी लेने के लिए आपको मत करेंगे, ये तो मैंने छोटा डिसीजन कहा, ऐसे बड़े बड़े डिसीजंस इन्वेस्टमेंट प्रपोजल्स को इवैल्यूएट करने के टेक्निक्स जो है वो भी आपके सिलेबस में इन्वेस्टमेंट डिसीजंस। ठीक है सर, लेकिन सर बिजनेस चलने चलाने के लिए सिर्फ बड़े बड़े फिक्स असेट्स थोड़ी लगते हैं सर, सबको करंट असेट्स भी तो लगते हैं, बिजनेस में करंट असेट्स भी तो होते हैं, बिजनेस में सर करंट लायबिलिटीज भी होते हैं, इनको कैसे मैनेज करें? सो बेटा करंट असेट्स और करंट लायबिलिटीज, करंट असेट्स और करंट लायबिलिटीज, मतलब इन दोनों का जो डिफरेंस है current assets minus current liability, इसको कहते हैं वर्किंग कैपिटल। और उसको मैनेज करना कंपनी के करंट असेट्स और कंपनी के करंट लायबिलिटीज को कैसे आप बढ़िया तरीके से, इकोनॉमिक तरीके से, ऑप्टिमम तरीके से रिलेशंस मैनेज कर सकते हो, ये भी अपने सिलेबस में which is called as working capital management, ये भी चैप्टर हम पढ़ेंगे। अब कंपनी ने बड़ा इतने सारे असेट्स लाए, कंपनी ने बड़ा करंट असेट्स भी लिए, स्टॉक वगैरह खरीदा, ये माल वाल खरीदा, रॉ मटेरियल खरीदा, उसको फिनिश गुड में कन्वर्ट किया, कंपनी ने उसको बेचा। बेचने के बाद डियर स्टूडेंट्स कंपनी को बहुत सारे प्रॉफिट्स हुए। क्या हुए? बहुत सारे प्रॉफिट्स। अब कंपनी चाहती है कि यार इतना सारा पैसा हो गया, इतना सारा पैसा हो गया, इसको हम कहाँ इन्वेस्ट करें, हम कौन से शेयर्स खरीदे, हम कौन से सिक्योरिटीज खरीदे, कौन से सिक्योरिटीज खरीदे, कौन से कौन से अलग अलग कंपनी के शेयर्स खरीद के हम हमारा एक बढ़िया पोर्टफोलियो बनाए। क्या बोलते हो उसका बेटा? जब बहुत सारे अलग अलग कंपनीज के शेयर्स परचेस करते हो और एक ग्रुप ऑफ शेयर्स बनाते हो, इसको बोलते हैं बेटा पोर्टफोलियो। कम ऑन, क्या बोलेंगे इसको? इसको बोलेंगे पोर्टफोलियो। सो डियर स्टूडेंट्स, आपको ये भी सीखना है सर, मतलब हम क्या शेयर मार्केट में आप अपना पोर्टफोलियो कौन सा ले, कैसा ले, इसके भी कुछ रूल्स पढ़ेंगे बेटा। बिल्कुल, कि आपके सिलेबस में पोर्टफोलियो मैनेजमेंट।
बिल्कुल शेयर मार्केट नहीं है अपने सिलेबस में, बिल्कुल भी नहीं, इस उम्र में पढ़ाएंगे भी नहीं आपको और रिकमेंडेड भी नहीं बिल्कुल, मतलब आपको इन्वेस्ट करना आप करिए, नहीं वो एकेडमिक्स में लाना बहुत गलत बात हो जाएगी। लेकिन एक पोर्टफोलियो मैनेजमेंट भी आपके सिलेबस में दिया है। सर हम इतने सारे शेयर्स खरीदते हैं, इतने सारे सिक्योरिटीज खरीदते हैं सर, हम कैसे इन सिक्योरिटीज को सर एनालाइज कर सके? तो आपके सिलेबस में डियर स्टूडेंट्स एक सिक्योरिटी एनालिसिस भी दिया है। सर मतलब इतने सारे चार्ट्स रहते हैं सर, अलग अलग टाइप के चार्ट्स वार्ट्स हमने पढ़े सर, इतने सारे वो आते रहते हैं शेयर मार्केट वगैरह के, सर वो कैसे पढ़ते हैं उसको, क्या रहता है उसका मीनिंग सर? सर हमने कैंडल स्टिक चार्ट सुना है, सर उसका मीनिंग क्या रहता है? सर उसका मीनिंग क्या रहता है? सर हमने एक लाइन चार्ट देखा है शेयर मार्केट का, सर उसको पढ़ते कैसे? बेटा ये भी अपने सिलेबस में और वो हम पढ़ेंगे under the chapter of security analysis. क्या पढ़ेंगे? Security analysis. अब सर कंपनी ने अगर डियर स्टूडेंट्स आपने कहा, सर आपने कहा कि कंपनी ने अगर इक्विटी शेयर से पैसा उठाया तो इन इक्विटी शेयर होल्डर्स को देना पड़ेगा आप सभी को ऑफ कोर्स डिविडेंड। सर कंपनी ने कितना डिविडेंड देना चाहिए, ज्यादा देना चाहिए कम देना चाहिए? सर ज्यादा दिया तो शेयर होल्डर्स तो खुश हो जाएंगे, लेकिन कंपनी के पास फंड्स ही नहीं बचेंगे क्योंकि सब पैसा दे दिया तो कंपनी और नए प्रोजेक्ट्स कैसे स्टार्ट करेगी? नए प्रोजेक्ट स्टार्ट नहीं हुए तो कंपनी और आगे का पैसा कैसे कमाएगी? सो ज्यादा डिविडेंड दे दिया तो भी प्रॉब्लम है, कंपनी का पैसे नहीं बचेंगे, बहुत कम डिविडेंड दिया तो भी लोग नाराज हो सकते हैं। सो सर एक बड़ी कंपनी में अगर मैं एक की मैनेजर पर्सनल हूँ तो सर आप मुझे बताइए कि डायरेक्टर्स अगर मुझसे पूछे कि आप अपना सजेशन दें, आपको क्या लगता है, आप अपना ओपिनियन रखें कि कंपनी ने इस साल डिविडेंड देना चाहिए क्या नहीं देना चाहिए, कितना देना चाहिए, तो सर मैं एज अ cs मैं क्या बोलूं उनको? तो हम बेटा पढ़ेंगे एक बहुत important chapter that is called as dividend analysis या डिविडेंड डिसीजंस। क्या पढ़ेंगे हम? Dividend decisions. इसके अलावा डियर स्टूडेंट्स ऑफ कोर्स आपके सिलेबस में एक है, वो है इंट्रोडक्शन टू fm, पहला ही चैप्टर कि लक्ष्मी मैनेजमेंट मतलब क्या, लक्ष्मी का इंट्रोडक्शन कराएंगे ना आपसे, बिल्कुल कराएंगे बेटा। हाय एवरीवन, ये है हमारा सब्जेक्ट, ये है लक्ष्मी और आपको करना है लक्ष्मी मैनेजमेंट। आपको लक्ष्मी, लक्ष्मी जो है फाइनेंस जो है डियर स्टूडेंट्स, फाइनेंस का मैनेजमेंट करना है। ये इंट्रोडक्शन टू फाइनेंशियल मैनेजमेंट ये भी आपके सिलेबस में है, ये भी आपके सिलेबस में है। Getting point dear students, yes or no everybody, right? So essentially आपको डियर स्टूडेंट्स इतने सारे अलग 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 चीजें जो है ये आपको पढ़नी है आपके सिलेबस में, राइट? सो मैंने आपको बता दिया कि सोर्स ऑफ फाइनेंस कहाँ कहाँ से पैसा आएगा, कितने में आएगा डियर स्टूडेंट्स, ये आपको पढ़ना है। पैसा आया तो उसका इन्वेस्टमेंट डिसीजन देना, फिर सर उसका फाइनेंशियल मैनेजमेंट का एक बेसिक इंट्रोडक्शन ये हो गया। फिर इसके बाद आप आगे जब चलते हो डियर स्टूडेंट्स <coughs> राइट, तो आपको ये भी पढ़ना रहता है कि एक कंपनी ने सर इक्विटी से पैसा उठाना, ये सोर्स ऑफ फाइनेंस तो हमने पढ़ लिया, पर इस सोर्स ऑफ फाइनेंस का कि कहाँ कहाँ से हम पैसा लाते हैं, इसका हमारे कंपनी के वैल्यू पे क्या फर्क पड़ता है, मतलब कैपिटल स्ट्रक्चर का कंपनी का कैपिटल स्ट्रक्चर क्या बड़ा समझते हो स्ट्रक्चर, हाजी वो नहीं नालायक हो, कंपनी का फाइनेंशियल स्ट्रक्चर कि कंपनी ने लोन ज्यादा लिया है तो इससे सर शेयर मार्केट में प्रॉब्लम तो नहीं होगा, सर कंपनी ने इक्विटी बहुत ली हुई है सर इससे तो कंपनी के वैल्यू पे इंपैक्ट तो नहीं पड़ेगा। तो कैपिटल स्ट्रक्चर का भी कंपनी के वैल्यू पे क्या इंपैक्ट पड़ता है डियर स्टूडेंट्स, वो भी आपके सिलेबस में। तो देखना बेटा, मैंने आपको पूरा पूरा सिलेबस दिखा दिया, पूरा पूरा सिलेबस आपको fm का लर्न करवा दिया, वो भी पूरे लॉजिक के साथ। सर कैसे, क्या लॉजिक क्या थी इसमें, मैंने कहा इंडेक्स दिखाया अपन ने बेटा, पूरा का पूरा समझना, पूरा का पूरा सिलेबस जो है वो मैंने आपके सामने यहाँ पे लिखा हुआ है। सर वापस क्या स्टार्ट, सर मैं सबसे पहले कंपनी स्टार्ट करने जाऊंगा तो मुझे तो आप बताओ सर मैं कहाँ से पैसा लाऊंगा, आप मुझे बताइए सोर्स ऑफ फाइनेंस। सर अलग अलग फाइनेंस का सर मैंने सुना हुआ है कॉस्ट अलग होता है कि कुछ महंगा रहता है कुछ सस्ता रहता है, इक्विटी को डिविडेंड देना पड़ता है, प्रेफरेंस को डिविडेंड देना पड़ता है, डिबेंचर को इंटरेस्ट देना पड़ता है, लॉन्ग टर्म लोन लिया तो बैंक को देना पड़ता है इंटरेस्ट। सर हर एक कैपिटल में से सस्ता कौन, रिस्क इसमें कितना है, मतलब हम पढ़ेंगे बड़ा कॉस्ट ऑफ कैपिटल। अरे वाह सर, मतलब ये भी पढ़ा दोगे सस्ता कौन सा है, हमारे कंपनी के लिए बेस्ट कौन सा होगा, जी बिल्कुल वो भी अपने सिलेबस में। इसके अलावा डियर स्टूडेंट्स अगर ये कैपिटल आया है तो इस कैपिटल को हम लोग को कहीं तो करना है what, invest. तो हम पढ़ेंगे बड़ा इन्वेस्टमेंट डिसीजंस कैसे लिए जाते हैं कंपनी के। सर इन कंपनी चलाने के लिए सिर्फ फिक्स असेट्स थोड़ी, करंट असेट्स भी लगते हैं, करंट लायबिलिटीज भी होते हैं, इनको मैनेज करने के लिए डिसीजंस हम पढ़ेंगे वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट। क्या पढ़ेंगे बेटा अपन, वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट, ये भी हम पढ़ने वाले हैं। सर सर लेकिन कंपनी लोन लेती है तो क्या फर्क पड़ता है सर, कंपनी इक्विटी से अगर कुछ काम चला है तो क्या फर्क पड़ता है, मतलब एक कंपनी को 20 लाख रुपए की जरूरत है, क्या फर्क पड़ता है कि वो लोन से ला रही है या वो इक्विटी से ला रही है, बड़ा बहुत फर्क पड़ता है। और क्या फर्क पड़ता है ये हम पढ़ेंगे under the chapter called as capital structure, कि कंपनी का कैपिटल स्ट्रक्चर कैसा है, कौन सा कैपिटल कंपनी का ज्यादा है, कौन सा कैपिटल कंपनी का कम है। ये कैपिटल स्ट्रक्चर थियरीज भी अपने सिलेबस में है, समझ रहे हो? अरे सुनो, सो फिर कंपनी अगर इक्विटी लेती है, कैपिटल में इक्विटी, तो सर इनको डिविडेंड देना पड़ेगा, वो डिविडेंड कैसे दे, कितना दे, सर ये भी अगर मुझे पूछा तो बेटा ले, वो भी हम पढ़ेंगे अपने चैप्टर, अपने सिलेबस में हम पढ़ेंगे बेटा डिविडेंड डिसीजंस। सर क्या बात है, कंपनी ने सर इतना करंट असेट्स, इतना करंट लायबिलिटी, अपने असेट्स का अच्छा यूज किया और कंपनी का बहुत पैसा हो गया। सर कंपनी को अपना एक पोर्टफोलियो क्रिएट करना है, दूसरे कंपनी में इन्वेस्ट करना है, सर कौन से कंपनी के शेयर्स खरीदने चाहिए, कितने शेयर खरीदने चाहिए, उसका थोड़ा बहुत तो idea sir. Portfolio management, sir अलग अलग सिक्योरिटीज रहते हैं, हम कौन से कंपनी का खरीदे, कौन सी सिक्योरिटी हमने खरीदनी चाहिए, सिक्योरिटी एनालिसिस। ले बेटा ले। अरे सर मतलब ये पूरा फाइनेंशियल मैनेजमेंट पढ़ने के बाद इसका सिलेबस देखना तो मुझे ऐसा लग रहा है कि सर सिलेबस में भी लॉजिक है, जो जो रियल लाइफ में प्रॉब्लम आने वाले हैं वो सब हमको यहाँ पे पढ़ाया गया है। एक और बार बड़ा पूरा का पूरा वंस अगेन कंपनी स्टार्ट करेंगे, सोर्स ऑफ फाइनेंस अलग अलग, इसका अलग अलग कॉस्ट, तो कॉस्ट ऑफ कैपिटल लाया है कैपिटल तो करेंगे उसको इन्वेस्ट, इन्वेस्टमेंट डिसीजंस, कंपनी चलाने के लिए करंट असेट्स भी लगते हैं, करंट लायबिलिटीज भी लगते हैं, मतलब वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट का चैप्टर। सर ये करके कंपनी ने कमाए प्रॉफिट्स, प्रॉफिट्स कमाने के बाद कंपनी ने डिविडेंड देना चाहिए क्या नहीं देना चाहिए, डिविडेंड डिसीजंस। क्या पढ़ेंगे बेटा, डिविडेंड डिसीजंस, कंपनी ने डिविडेंड देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, ये हम पढ़ेंगे डिविडेंड डिसीजंस। सर कंपनी का प्रॉफिट बहुत है, कंपनी कौन से शेयर्स में इन्वेस्ट कर सकती है, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट। सर अलग अलग शेयर्स में से बेस्ट कौन सा कैसे चुने, सिक्योरिटी एनालिसिस। ले बेटा, एक कंपनी को चलाने के लिए जो जो बेसिक तू सोच सकता है ना, इंस्टीट्यूट ने बड़ा तेरे लिए ऑलरेडी सोच के वो महान सिलेबस बनाया हुआ है, जिसको वो प्यार से कहते हैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट। मतलब इस फाइनेंशियल मैनेजमेंट में मित्रों मन की बात नहीं है, हमारे आने वाले Lectures में मैं मन की बात नहीं करूंगा, मैं तो हाँ जी मैं तो काम की बात करूंगा, धन की बात करूंगा। धन की बात, मन की बात नहीं, धन की बात, काम की बात। एक कंपनी को आप कैसे शिखर तक ले जा सकते हो, यह करने में एक company secretary की बहुत बड़ी भूमिका है। और यही हम आपके एग्जीक्यूटिव के सिलेबस में पढ़ेंगे और प्यार से कहते हैं इसको फाइनेंशियल मैनेजमेंट। एवरीबॉडी, जल्दी जल्दी बताए, yes no? Sir but capital market है ना slcm में, बड़ा कैपिटल मार्केट है। मैं कैपिटल मार्केट कहाँ पढ़ा रहा हूँ? मैं कैपिटल मार्केट कहाँ पढ़ा रहा हूँ? मैं कॉस्ट कैसे निकालता हूँ उसका प्रैक्टिकल वो पढ़ा रहा हूँ, कॉस्ट ऑफ कैपिटल। विक्कू दादा आपको पढ़ाएंगे कैपिटल मार्केट्स। रियल में शेयर मार्केट में क्या होता है वो भाई आप बस दादा का लेक्चर देख लेना, विक्कू भाई आपको पढ़ा देंगे उसमें, है ना। अकाउंटिंग अकाउंटिंग का हरी सर है, मतलब don't worry, बोल हरी, खेल खत्म। और फिर भाई बाकी तो जो है चिराग सर के बारे में आपको और क्या बताऊं, आप ज्यादा ही जानते हैं। तो भाई हर एक टीचर आपको तोड़ ताड़ के उनके सब्जेक्ट के बारे में पढ़ाने वाले। सो शेयर मार्केट सर आपको ज्यादा पढ़ाएंगे, लेकिन उसके जो फाइनेंसेस है, उसके जो कैलकुलेशंस है, वो वाला पार्ट अपने आप है, समझ रहे? सो डेफिनेटली शेयर वेयर आप slcm में पढ़ेंगे बड़े प्यार से, एकदम क्यूट से सर आपको क्यूट तरीके से उसको पढ़ा देंगे ना। लेकिन यहाँ पे डियर स्टूडेंट्स हम उसके कैलकुलेशंस करेंगे तो एकदम एक्यूरेट तरीके से उसको कैलकुलेट करना है। उसके जो न्यूमेरिकल्स वाला पार्ट है वो हमको फाइनेंशियल मैनेजमेंट में। Fair enough everyone, yes no? Okay, hi sir, how is your health? Omkar thanks for asking यार, ठीक हूँ। <coughs> थोड़ा बहुत प्रॉब्लम चल रहा है बट आप लोगों की दुआ से बहुत जल्दी ठीक होने वाला है। So dear students, this is your entire syllabus and I hope I've explained you what our entire syllabus is all about. Done? Clear है सभी के लिए? Yes no? और अब यहाँ तक अगर क्लियर है जल्दी तो चैट बॉक्स में, चैट बॉक्स में बड़ा जल्दी से आप लोग लिखेंगे D3। सर D3 मतलब क्या? सर आपने जो पढ़ा है हमारे दिल में भी गया, सर हमारे दिमाग में भी गया, और सर अब सच बताओ तो हम इसको भूलेंगे भी नहीं, क्योंकि सर ये तो हमारे डीएनए में भी गया। D3, दिल दिमाग डीएनए, एवरीबॉडी। सुनो निशांत, मैंने मोदी जी को कॉपी नहीं किया है, हम क्यों कॉपी करें, वो आ जाते हैं चलते लेक्चर में, कई बार ऐसा हुआ है। यस और नो? डी थ्री आज बहुत मिस किया आपको यार ओमकार, बिलीव मी बेटा, देखो मेरे आंखों में दिखता होगा तो, तो समझ लेना मैंने तुमको कितना मिस किया होगा। मतलब जब तबीयत डाउन रहती तब मैं तुम्हारे बैच को सबसे ज़्यादा मिस करता हूँ। ये अपने एग्जीक्यूटिव बैच के एग्जिस्टिंग स्टूडेंट है बेटा, तो आज नेट नहीं था ना, मैंने बोला नेटवर्क नहीं था स्टार्टिंग में, नसीब है कि लेक्चर के जस्ट थोड़ी देर पहले ही रिस्टोर हुआ, नेटवर्क चालू हो गया। चलिए done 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 everybody perfect. चलिए अब मैं आगे बढ़ूँ। अब अगर यहाँ तक क्लियर रहेगा तो चलिए बेटा जल्दी से अब अपन अपने सिलेबस के बारे में चर्चा करना शुरू करते हैं और आप सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो है वो मैं यहाँ पे पढ़ाने वाला हूँ। जल्दी जल्दी से देखिए <coughs> फटाफट से देखिए। सो डियर स्टूडेंट्स, अगर मैं सबसे पहले स्टार्ट करूँ तो जैसे मैंने आपसे कहा था कि कंपनी कहाँ कहाँ से कैपिटल लेके आ सकती है ना, सो अलग अलग सोर्सेस से कैपिटल के प्राइमरली अगर हम देखें तो कंपनी डियर स्टूडेंट्स सबसे पहले कंपनी अपना पैसा लेकर आ सकती है डियर स्टूडेंट्स लोन से, है ना, डिबेंचर्स बोलो, लिखेंगे मेरे साथ साथ सभी लोग, है ना। आपको बड़ा हरीश सर ने बहुत प्यारे तरीके से बताया कि आपको क्या क्या लगने वाला है, और जो हरीश सर ने आपको अकाउंट्स में बताया ना बेटा, वो सेम एप्लीकेबल है आपको fm के लिए भी, कि आपको डेफिनेटली नोटबुक तो लिखना ही है, साथ में जो जो हम यहाँ पे स्क्रीन पे लिख रहे हैं ना वो, वो आपको नोटबुक में लिखना है। मतलब न्यूमेरिकल्स तो ढेर सारे सॉल्व करेंगे, थियरी ढेर सारी, प्रैक्टिकल एकदम मजे मजे से इतने खुशी से सॉल्व करेंगे कि आपको बस आने का काम करना है, है ना। लेकिन जैसे सर ने कहा आओगे तो रजिस्टर भी लेके आना, कॉमन सेंस है आपके पास, उसको लेकर आना बस साथ में, है कि नहीं। सर ने सब कुछ बताया, कैलकुलेटर बस जो cma में सर ने बताया ना वो सब fm में भी आपको एप्लीकेबल है। तो जैसे सर ने कहा है कि आप सब कुछ नोट्स में लिखिए, वैसे डियर स्टूडेंट्स मैं भी आपको वही कह रहा हूँ, जो जो हम स्क्रीन पे आप लिखेंगे आपको वो वो अपने नोटबुक पे लिखते हुए चलना है, है ना। चलिए आ जाए। Yes, lifestyle, yes, it's a first day of class. In fact, we are having some few days of demo sessions for those who have cleared CSEET just now. कई सारे बच्चों का CSEET का रिजल्ट अभी आया, so they might be now planning to join classes for CS Executive. And before they take their decisions, these are our certain free series which we are conducting, wherein the child can come, see for himself how he's finding our lectures before joining or before paying the fees, right? And hence these demo sessions are going on. Okay, lifestyle and attitude, इनके लिए जवाब था। जैसा नाम इनका चैनल का वैसा एक जवाब मैंने इनको दे दिया, right? How long will it take for what? How long will it take for what? For what, right? So एक कंपनी के बारे में अगर अपन सोचे dear students, this subject, so essentially it will take 3 months, है ना। तो बाय अप्रैल एंड डियर स्टूडेंट्स, ये अपना कमिटमेंट है, थर्टीएथ अप्रैल के पहले मैं आपका पूरा सिलेबस खत्म कर दूंगा। सो ऐसा क्यों? क्योंकि बड़ा जून में आपकी एग्जाम है, एंड बिलीव मी अपन इतना सब पढ़ लेंगे, बस उसका रिवीजन आपको करना है। रिवीजन के लिए आपको टाइम मिल गया, आपकी नैया पार। बस सारे Lectures, एक लेक्चर मिस मत करना, है ना। एक लेक्चर मत मिस करना, एकदम पूरे कंसंट्रेशन सब देखना, बस जो हमने पढ़ा ना उतना ही रिवाइज करना और एग्जाम में जाके बैठ जाना। मतलब भाई एग्जामिनेशन इतने हंड्रेड्स ऑफ स्टूडेंट्स को मिले, 80-80 मार्क्स, 90-90 के नज़दीक आए हुए कितने सारे बच्चे डियर स्टूडेंट्स, बहुत सारे। इतना प्यारा सब्जेक्ट है ये fm. और वैसे ज़बरदस्त हरीश का भी आप cma का रिजल्ट देखना, क्या क्या लाए बच्चों ने cma में मार्क्स भर भर के। तो ये दो सब्जेक्ट भले प्रैक्टिकल होंगे dear students, but believe me बहुत ज़्यादा कमाने वाले सब्जेक्ट्स है। मतलब यहाँ पे तो नाम ही है भाई लक्ष्मी मैनेजमेंट, यहाँ पे अपन कमाना ही सिखाते हैं बस, है ना। तो fm, cma जबरदस्त स्कोरिंग सब्जेक्ट्स है। मतलब कई सारे बच्चों का डियर स्टूडेंट्स इवन अगर गलती से कोई एक आध ग्रुप टफ जाए, ग्रुप वन मान लीजिए गलती से एक आध सब्जेक्ट, एक आध पेपर तो टफ इंस्टीट्यूट निकालती है, तो कई सारे बच्चों का ऐसा हुआ है लास्ट टाइम में कि इनके ये fm, sm के, cma के, इनके मार्क्स ने डियर स्टूडेंट्स बोथ ग्रुप का एग्रीगेट क्लियर कर डाला, इतना अच्छा स्कोर बच्चों का भी आया हुआ है। सो एक ही चीज सिंपली रिक्वायर्ड है कि आप सारे Lectures फुल कॉन्सेंट्रेशन के साथ अटेंड करो, लेकिन उसके बाद सिर्फ लेक्चर अटेंड करने से कुछ नहीं होगा। हम आपको ये एक तरह से हमारा कमिटमेंट मानिए कि fm का जो सिलेबस है डियर स्टूडेंट्स थर्टीएथ अप्रैल तक वो खत्म करके आपको पूरा मई मिलेगा, ताकि हमने जो भी आपको पढ़ा है बस वो आप रिवाइज कर पाओ। उतना रिवाइज अच्छे से करना नहीं है पार, तो that May month definitely for sure with test series आपका थर्टीएथ अप्रैल तक सब खत्म हो जाएगा। Okay done. Uh, see daily class timings essentially, uh, life, uh, life and style, uh, will tell you all the details by the last lecture, right? तो लास्ट डेमो लेक्चर में आपको सब कुछ बताया जाएगा, फीस स्ट्रक्चर बता दीजिए थोड़ा बहुत कैसे Lectures रहेंगे, बट ऐसे पकड़ के चलिए आप मॉर्निंग अराउंड नाइन ओ क्लॉक से लेके after evening, in fact early evening five thirty तक आपके Lectures चलेंगे ना, अराउंड नाइन थर्टी टू five thirty के आसपास आपके Lectures चलेंगे। ओके चलिए सॉल्यूशंस यहाँ देखिए अभी फटाफट से लेट्स स्टार्ट। जो बेसिक कंसेप्ट्स मैंने आपसे कहा था अपन देखेंगे, है ना। तो कैपिटल, कैपिटल बेटा एक कंपनी पैसा ला सकती है डिबेंचर से, एक कंपनी डियर स्टूडेंट्स पैसा उठा सकती है प्रेफरेंस स्टॉक से, प्रेफरेंस शेयर से भी पैसा लेके आ सकती है। एक कंपनी डियर स्टूडेंट्स अगर आप देखें तो इक्विटी शेयर्स से भी पैसा उठा सकती है। और डियर स्टूडेंट्स मान लीजिए अगर एक कंपनी को एक नया प्रोजेक्ट चाहिए तो एक बड़े-बड़े जो कंपनीज रहते हैं इनके पास कई सारा रिजर्व्स एंड सरप्लस भी होता है, बहुत सारा पैसा है, जैसे टाटा, टाटा कई सालों से है ये कंपनी और इतना पैसा है कि अगर नया कोई प्रोजेक्ट फाइनेंस करना है तो इनको ना <laughs> डिबेंचर देने की जरूरत है किसी को, ना लोन मांगने की जरूरत है, ना प्रेफरेंस, ना इक्विटी, खुद का ही पैसा इतना उस कंपनी के पास कि वो आराम से इन्वेस्ट कर सकता है, राइट, बड़े बड़े कंपनीज। सो अगर आपको डियर स्टूडेंट्स कैपिटल चाहिए फॉर न्यू बिजनेस, आप एक तो वो डिबेंचर के फॉर्म में लेके आइए, आप उसको प्रेफरेंस शेयर्स के फॉर्म में लेके आइए, आप इक्विटी शेयर्स के फॉर्म में लेके आइए, या आपकी कंपनी के जो रिजर्व्स एंड सरप्लस है उन्हीं को आप यूज कर लीजिए।
उन्हीं को आप यूज कर लीजिए। डन, ओके, राइट। तो ये सब है आपके पास। अब आप इसमें से डिविजन्स कोई भी उठाइए, कोई भी जगह से आप पैसा लेके आइए, उसके लिए कुछ ना कुछ तो देना पड़ेगा। सामने वाला ने तो आपका, आपको उसका पैसा देगा ही क्यों? जैसे मान लीजिए मैं अगर आपको आपके पैसे मांगू तो आप मेरे से कुछ तो लेंगे, लोन लिया है तो इंटरेस्ट। अगर आप मेरे कंपनी में इक्विटी शेयर होल्डर बन रहे हो तो आप मेरे से डिविडेंड तो लोगे। Everybody yes no in the chat box, जल्दी जल्दी से यस नो, कुछ तो लेंगे कि नहीं लेंगे? बदले में कुछ ना कुछ तो लेंगे। <coughs> इसलिए आप इन कैपिटल में से बेटा कहीं से भी पैसा लेके आओ, आपको उसके ऊपर कुछ ना कुछ क्या देना पड़ता है, कॉस्ट इंकर करना पड़ेगा। एक कंपनी के एंगल से आप सोचो, आपको एक शेयर होल्डर के एंगल से अभी नहीं सोचना है, एक कंपनी के एंगल से सोचो। आप एक कंपनी के की मैनेजरल पर्सन हो ऐसा सोचो। और अब आपको कंपनी को बताना है कि हम पैसा डिबेंचर से उठाए, प्रेफरेंस से उठाए, इक्विटी से उठाए, रिजर्व एंड सरप्लस यूज करें। कंपनी बोलेगी आज कैसे भी उठा लो, ओए की गल है, ओए की गल है, और कैसे भी उठा ले, उठाना ही तो है पैसा। अजी पैसा उठाना इतना सिंपल नहीं कि पैसा उठा लिया तो सामने वाले को कुछ ना कुछ देना पड़ेगा, डिविडेंड, इंटरेस्ट, कुछ तो, मतलब ये कंपनी को इंकर करना पड़ेगा बेटा एक कॉस्ट, और वो कॉस्ट कैलकुलेट करना अपने सिलेबस में। सो कॉस्ट इंकर करना पड़ता है, मतलब, मतलब क्या, मतलब बेटा शेयर कैपिटल या कोई भी कैपिटल आप रेज करते हो, सामने वाले के पैसे अगर आप लेते हो तो वो पैसा आज वो बंदा कहीं पे इन्वेस्ट कर सकता था, पर उसने वहां ना इन्वेस्ट करते हुए आपको दिया। इस चमत्कारी पुरुष ने बेटा, इस चमत्कारी शेयर होल्डर ने उसका धन आपके हाथों में दिया है। जब वो कंपनी के हाथों में अपना धन देगा तो कंपनी से बेटा वो कुछ तो एक्सपेक्ट करेगा, हाँ? और जो कंपनी को डिविडेंड देना पड़ता है उस कैपिटल के लिए, उसको हम कहते हैं उस कंपनी का कॉस्ट ऑफ कैपिटल। क्या बोलते हैं उस कंपनी को कि कंपनी ने ये जो कैपिटल रेज किया है उसके ऊपर कंपनी को कुछ तो देना पड़ेगा, और इसलिए हम सीखते हैं something called as cost of capital सबसे पहले। तो पूरा इंडेक्स जो डिविडेंड मैंने आपको बताया उसमें जो सबसे पहले थोड़ा बहुत समझने जैसा है वो है कॉस्ट ऑफ कैपिटल, कि कंपनी के अलग-अलग कैपिटल का कॉस्ट क्या होता है। डन। अब जैसे मैंने आपको लिख के बताया डिविडेंड, आप वापस लिखेंगे कि कैपिटल में अपना क्या क्या हो सकता है। एक और बार लिखेंगे बेटा, डिबेंचर से पैसा उठाइए, प्रेफरेंस शेयर से पैसा उठाइए, इक्विटी शेयर कैपिटल या रिजर्व्स एंड सरप्लस। अब जैसे मैं आपसे कहा, आप कहीं से भी कैपिटल आएंगे तो कुछ तो कॉस्ट इंकर करेंगे। तो बेटा जो कॉस्ट रहता है कॉस्ट, इसको हम कैसे दिखाते हैं। <coughs> आप कोई भी कैपिटल रेज करिए, लिखेंगे मेरे साथ, आपको उसमें कुछ तो कॉस्ट इंकर करना पड़ेगा, और ये जो कॉस्ट रहता है इंडियंस, उसको हम के से दिखाते हैं। कहां से दिखाते हैं हम? के से।
के दिखाते हैं, राइट। अब ये के से कैसे निकालेंगे ये तो अपन कल के लेक्चर में पढ़ेंगे, बड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा। लेकिन जो ये कॉस्ट ऑफ डिबेंचर रहेगा उसको अपन प्यार से केडी लिखते हैं। जो कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस शेयर रहेगा उसको प्यार से अपन केपी लिखते हैं। जो कॉस्ट ऑफ इक्विटी शेयर्स रहेगा उसको अपन प्यार से केई बताते हैं। और जो रिजर्व्स एंड सरप्लस रहेंगे उसको अपन प्यार से केआर बताते हैं। तो ये पूरे fm में मैंने चैप्टर का बड़ा आप देखना नाम ही क्या लिख दिया, बेसिक कंसेप्ट। आप पूरे fm की किताब में आप कहीं से भी पढ़िए ये बेसिक्स आपको लेंगे। कहीं पे भी केडी दिखा तो डरना नहीं है, इसका मीनिंग है कॉस्ट ऑफ डिबेंचर्स, कि कंपनी जब डिबेंचर रेज करती है तो कंपनी को बदले में कितना देना पड़ता है। कहीं पे भी आप केपी पढ़ो तो ये कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स की एक कंपनी रिलायंस ने मान लीजिए लोगों से पैसा लिया, प्रेफरेंस शेयर्स दे दिया, प्रेफरेंस शेयर्स के थ्रू कैपिटल रेज किया है, तो रिलायंस को बदले में कुछ तो देना पड़ेगा प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को। तो क्या कॉस्ट है जो रिलायंस इंकर करेगा उसको केपी से दिखाते हैं, cost of preference share. Sir cost word तो सी से शुरू होता है, तो केडी क्यों नहीं बोलते, कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस सी क्यों नहीं बोलते? बेटा ये एक क्या बोल सकता हूँ, एक स्टैंडर्ड नोटेशन हो गया है कि उसको के से दिखाते हैं। अब क्योंकि कई सारे फाइनेंस के महारथियों ने के इस्तेमाल किया था, इसलिए आज भी वो संस्कृति आज भी है कि हम हमारे कैपिटल को कैसा दिखाते हैं, कॉस्ट ऑफ डिबेंचर केबी। फिर आप आएगा कॉस्ट ऑफ इक्विटी। अगर आपने इक्विटी शेयर से पैसा उठाया तो भी लोगों को डिविडेंड तो देना पड़ेगा भाई, तो जो कंपनी को देना पड़ रहा है डिविडेंड बदले में जो कंपनी को मिल रहा है, या आप कैलकुलेट करोगे कंपनी को पैसे मिल रहे हैं लेकिन कंपनी को डिविडेंड देना पड़ेगा, अब कितना देना पड़ेगा, कितना खर्चा आएगा, कंपनी बोल रही है इक्विटीज वालों से हमने पैसे लिए, कितना देना पड़ेगा उनको, तो आपको निकालना पड़ेगा कॉस्ट ऑफ इक्विटी। तो पूरे बुक में कहीं पे भी आप के ई देखो तो समझ लेना वो किसकी बात कर रहे हैं, वो बात कर रहे हैं कंपनी को जो इक्विटी के ऊपर कॉस्ट इंकर करना पड़ेगा। एंड लास्टली अगर cost of reserves and surplus निकालना है जो कंपनी का ऑलरेडी है तो उसको डिविजन अपन के आर से दिखाते हैं। तो पूरे बुक में कहीं पे भी आपको दिखे के डी, के पी, के ई, के आर, ये बार बार दिखने वाले आपको बड़ा, तो जल्दी से बोलो के आर मतलब क्या, कॉस्ट ऑफ रिटर्न अर्निंग्स। मेरे साथ रिवाइज करो, रोज लेक्चर में ऐसे करेंगे, जो पढ़ा उसका इमीडिएट रिवीजन, मतलब घर जाके बस कुछ नहीं करना है, जो होमवर्क दिया थोड़ा बहुत वो देख लेना, that's it, done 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 done, कुछ और करने की जरूरत नहीं है ना। तो cost of return earnings, KP क्या रहता है, कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंसेस, के ई क्या रहता है, कॉस्ट ऑफ इक्विटी, के डी क्या रहता है, कॉस्ट ऑफ डेट बोलो उसको, या कॉस्ट ऑफ डिबेंचर्स बोलो, तो कॉस्ट ऑफ डेट रख लेते हैं उसको, कॉस्ट ऑफ डेट। डन बेटा एवरीबॉडी। सो पूरे fm की बुक में आपको कहीं पे भी आपको मेरी fm की बुक मिलेगी है बहुत जल्द, जैसे आप एडमिशन लेते हैं आपके नोट्स कुरियर हो जाते हैं, एकदम मस्त चार्ट फॉर्मेट में सब कुछ दिया है, कलर्ड, मतलब पूरी की पूरी थियरी कलर्ड है।
राइट। वहां पे पूरे बुक में आपको दिखेंगे कई बार ये यूज हुआ है, लेकिन आज आपको शायद समझ में आ गया होगा कि हम पूरे अपने fm के सिलेबस में डिविजन्स क्या पढ़ने वाले हैं। और fm का पूरा सिलेबस जस्ट इमेजिन करना, इंस्टीट्यूट को पता था कि आपको बनाना है प्रोफेशनल, इंस्टीट्यूट ने बोला सिर्फ लॉ नहीं, लॉ के साथ अभी जो हट चल रहा है उनको भी ऐड करना पड़ेगा। प्रोफेशनल से उठाया और एग्जीक्यूटिव के लेवल पे लेके आया financial management. Sir financial management हम पढ़ेंगे क्या बेटा, ये सोच तू तेरा फाइनेंस चालू कर रहा है, तू तेरी कंपनी स्टार्ट कर रहा है, क्या क्या लेगा तुझे सर, ये सब लेगा, सोर्स ऑफ फाइनेंस कहाँ से लाएंगे, कितना कॉस्ट आएगा, कैपिटल स्ट्रक्चर कंपनी का क्या रखना है, लोन ज्यादा लूँ क्या इक्विटी ज्यादा लूँ, सर इन्वेस्टमेंट करेंगे, इन्वेस्टमेंट डिसीजंस, सर फिर इतना प्रॉफिट कमाए, करंट असेट्स और करंट लायबिलिटी होंगे तो उन दोनों का मैनेजमेंट, वर्किंग कैपिटल, सर फिर हम जो प्रॉफिट्स कमाएंगे सर प्रॉफिट्स को इन्वेस्ट करना है, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट कौन से सिक्योरिटीज में करेंगे, सिक्योरिटी मैनेजमेंट। सर मतलब मुझे तो पहली बार ऐसा लग रहा है कि ये सब्जेक्ट का इंडेक्स भी लॉजिकल है, जो पूरा तुम्हारा इंडेक्स एडिशन जो मैंने यहाँ पे लिख के दिया आपको कि हम कहाँ कहाँ पढ़ेंगे, हम ये ये चैप्टर्स पढ़ेंगे fm में। सर मुझे तो पूरा इंडेक्स लॉजिकल लग रहा है। तो बेटा मेरे पूरे सब्जेक्ट को अगर आपको पढ़ना है तो एक ही चीज रिक्वायर्ड है, और जो हम एकदम खोद के तोड़ के रोज पढ़ेंगे, जो एकदम वादा है मेरा आपसे, वो है लॉजिक्स। हर एक कंसेप्ट को प्योर लॉजिक्स के साथ, पूरे कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ कि ऐसा है तो ऐसा क्यों, राइट। तो इन सब के साथ ये पूरा सिलेबस हमको पढ़ना है। और आप देखिए कि सब्जेक्ट कितना प्यारा रहने वाला, मतलब इतना मजेदार ना यार कि जो पढ़ोगे ना रियल लाइफ में यूज करोगे। आज से बड़ा तुमको ऐसा रोज लगेगा fm के लेक्चर के बाद, यार मस्त चीज समझ में आ गई, चलो पैसा बढ़ाते हैं। और अच्छा सर ऐसा रहता है सर, मतलब जो पढ़ रहा हूँ ना रोज, सर रोज रियल लाइफ में दिख रहा है, सर रोज जो पढ़ रहा हूँ ना सर रोज रियल लाइफ में दिख रहा है। इतना एक मजेदार एक्सपीरियंस क्रिएट हो जाता है। और ये बेस्ट पार्ट है डियर एग्जीक्यूटिव का कि cs डबल टी में बहुत सारे सब्जेक्ट ऐसे जो थियोरी में, हवे में, हवे में एब्स्ट्रैक्ट पढ़ते तो है, पढ़ते तो है, रियल लाइफ में कहीं दिखते ही नहीं। बट एग्जीक्यूटिव की खासियत ही है, जो जो एक एक पढ़ोगे ना आप लॉ में, अब इतने बढ़िया टीचर्स आपको पढ़ाएंगे, विकास सर, चिराग सर, तोड़ के तो पढ़ाते ही है, मतलब साथ साथ में इतना रियल लाइफ का नॉलेज मिलेगा कि आपको ऐसा लगेगा यार सर जब मैं रोज जो क्लास में पढ़ता हूँ ना सर, रोज मुझे कहीं ना कहीं दिखता है, वो सब पेपर में दिखता है सर, कभी न्यूज़ में दिखता है सर, कभी किसी कंपनी के सर स्टेटमेंट्स ओपन कर लेता हूँ ना, वो, वो जो पढ़ा था ना सर लेक्चर में, वो एकदम रियल लाइफ में दिख के आया। इसलिए एग्जीक्यूटिव के सब्जेक्ट से आपको प्यार हो जाता है कि जो आप ये पढ़ते हो वो आप रियल लाइफ में देखते हो। ये सिर्फ मन की बात नहीं, काम की बात है, है ना। सो ये पूरा का पूरा इंडेक्स जो आप देखना कितना लॉजिकल है, मतलब हर एक सब्जेक्ट जो तुम्हारे इंडेक्स में डाला हुआ है वो सोच समझ के डाला हुआ है कि तुम रियल लाइफ में K M, K M P बनोगे तो क्या करोगे, ये सब करोगे। हर एक स्टेप को, हर एक चैप्टर को लॉजिकली बनाया गया है। ये रियल लाइफ में मालूम आता है, ये इनको पढ़ाएंगे हम। और उसमें डियर हमने देखा कि अगर कंपनी मान लेते हैं डियर कैपिटल उठाती है तो कहाँ कहाँ से उठा सकती है, और जहां से भी उठाए, राइट, उसका एक कॉस्ट होता है, उस कॉस्ट को कैसे दिखाते हैं, उसके नोटेशंस बस आज हमने देखे। तो आज के लिए डियर बस इतना ही। हाय कृष्णा, नमस्ते बेटा।
मैं बढ़िया हूँ, तू कैसा है? आज के लिए बड़ा बस इतना ही, लेकिन कल जब अपन मिलेंगे डियर स्टूडेंट्स तो कल हम इसके रियल लाइफ कैलकुलेशन के साथ स्टार्ट करेंगे। गलती से कल का लेक्चर मत मिस करना, मतलब भले डेमो ही है भाई, आप भले फ्री में अटेंड करके चले जाना डियर स्टूडेंट्स, लेकिन गलती से भी कल का लेक्चर मिस मत करना, क्योंकि कल मैं सबसे जबरदस्त कंसेप्ट जो आप पूरे fm को बार बार लगेंगे। मतलब आप में से कोई ऐसा सोच रहा है कि नहीं सर मैं तो सेल्फ स्टडी से कर लूंगा, मेरा पूरा आ जाता है, मुझे मैथ्स एकदम तोड़ू है सर, मेरा फाइनेंस का भी नॉलेज है, भले बेटा तेरे को सेल्फ स्टडी भी करना होना, कल का लेक्चर जरूर देखना कि कल मैं बहुत ऐसे बेसिक कंसेप्ट पढ़ाने वाला हूँ जो आपको पूरे fm में लगेंगे, right? So dear students, that's from my side. This is SGD signing off for tonight. I'll see you tomorrow, same timing, 8:45 to 9:45 with fantastic fantastics and the most important concept. कल गलती से भी मत लेक्चर मिस करना। मतलब आज का लेक्चर किसी ने मिस भी किया होगा ना, आप अपने फ्रेंड को बोलना कि सर ने बोला है मुझे फोन करने के लिए, आज का मिस भी किया तो भी चलेगा, कल का तुझे समझेगा, ऐसा सर ने गारंटी दिया है और सर ने बोला है कल का lecture you can not afford to miss. इतना इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि ये पूरे fm में आपको हमेशा लगने वाला है, आज और हमेशा। इतना इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट कल अपन स्टार्ट करेंगे, राइट? सो चलिए dear students, thank you Priyanshu, thank you so much यार। चलिए dear students, this is SGD signing off for tonight. I hope you have enjoyed the session. कैसा लगा मुझे जल्दी से एक बार चैट बॉक्स में डाल दीजिए डियर स्टूडेंट्स। आपके प्यारे प्यारे इमोजीज डालते हैं ना, बस वो भी डाल दिया तो मुझे समझ में आ जाएगा कैसा रहा, राइट? और भाई जाइए अपने पेरेंट्स के साथ, बहुत बढ़िया सा आपका जो अभी फैमिली टाइम होना चाहिए, जाइए मनाइए। दुआ करता हूँ कि आप सब बहुत बढ़िया होंगे, सब खुश होंगे और कुछ बाधाएं भी अगर जीवन में है तो बहुत जल्द वो दूर हो जाए आपके परिश्रम से, इस उम्मीद के साथ शुभ रात्रि, take care and bye bye, God bless. चलिए कृष्णा चांडक, कौन सा डायलॉग है, कौन सा डायलॉग? बस sir, thanks Abhilasha, thank you so much. कौन सा डायलॉग कृष्णा? तो बैडमिंटन वाला तो नहीं बोल रहा बेटा, बैडमिंटन वाला नहीं है बिल्कुल भी। चल जो भी डायलॉग है कल देख लेंगे, है ना, कल डेफिनेटली देखेंगे, आज नहीं। चलो बाय बाय, फैंटास्टिक नाइट, शुभ रात्रि एवरीवन। और लेक्चर अच्छा लगे तो भाई लाइक ठोकना ना भूले, सच में लाइक ठोकना फ्री है बेटा, कोई पैसे नहीं कटेंगे तुम्हारे अकाउंट में से। बाय।